तो दोस्तो आज से एक दो दिन पहले आदी पूरुष मूवी का टीजर आया है जिसे बहुत ज़ादा ट्रोल किया जा रहा है पर आखिर क्यों? क्यों इस टीजर को इतना ज़ादा ट्रोल किया जा रहा है? क्या मिश्टेक है इस ट्रीजर में? तो आज की इस वीडियो में हम इसी टोपिक पर बात करने वाले हैं और आपको सारी जानकारी बताएंगे कि क्यों इस टीजर को इतना ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है जो सिन कोपी किया गया है दोस्तो ये सिन साउथ की एक मूवी शेरा नरसिमा रेडिस से कोपी किया गया है इस मूवी में भी एक्टर ऐसे ही अंडर वाटर में तब करते हैं तो ये सिन वहां से कोपी किया गया है अरे पाप रहे ये तो दोती खोल रहा है इस मुवी में सेफाली कान को रावन बनाया गया है और उनकी हैरिस्टायल को लेकर काफी जाधा टुल किया जा रहा है और इनके इस लूक को मुगल एंपायर के बादस्या नाम कुछ भी इसमें जो रावन पुश्पक विमान पर बेट कर आते हैं उसे गेम अब थोन्स नाम की वेब सीरिस के ड्रेगन से कोपी किया गया है और कहीं सारे लोग तो इसे चमकादर भी बोल रहे हैं दोस्तो रावन के पुश्पक विमान को ऐसे दिखाना चाहिए था तो दोस्तो इस सीन में भगवान राम को राम सेतु के उपर चलते हुए बताया गया है और इस सीन में सबसे बड़ी मिस्टिक ये है कि इसमें भगवान राम को चपल पहने दिखाया गया है जबकि भगवान राम की चपल भरत जी ने रख ली थी और इस मूवी में भगवान नाम को चपल में दिखाया गया है जो कि काफी जादा गलत है और लोग इसी वज़े से इसे ट्रोल कर रहे है दोस्तो आदी पुरूश के इस सीन में पूरी वानर सेना को दिखाया गया है जिसमें वो रक्षेसों के सामने लड़ने आ रही है दोस्तो ये सीन भी एक होली वड की मूवी से कोफी गया गया है जिस मूवी का नाम है दध लेजेंट ऑफ टार्जन दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हैं कि इस मुवी के सिन को Sam-to-Same कोपी किया गया है अजान कारी के लिए बता दे कि यह सिन भी एक Hollywood की मुवी से कोपी किया गया है जिस मुवी का नाम है Man of Steel इस मुवी में भी हीरो पानी के उपर उड़ते हुए आता है दोस्तो इनी सारे वीजन के वज़े से इस ट्रीजर को ट्रोल किया जा रहा है तो दोस्तो आपको वीडियो कैसी लगी आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चेनल को सब्सक्राइब कर दीजिए